हेलो एवरीवन, सब कैसे हैं? तो आज की तारीख क्या है? 29 दिसंबर और कल 30 दिसंबर यानी कि IBPS AFO की prelims की एग्ज़ाम है। तो तैयारी अच्छे से हो गई होगी ना? ज़रूर हो गई होगी। फिर भी कुछ बच्चों के लिए ये परेशानी वाली बात हो रही होगी, तैयारी हो गई, हो भी गई होगी, फिर भी थोड़ा स्ट्रेस होगा उनको, परेशानी में होंगे, परेशानी झेल रहे होंगे। पर मैं इतना कहना चाहूँगी, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। तैयारी जितनी भी हुई है बस आप उसको रिवाइज़ कीजिए। बी पॉजिटिव, कोई स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं। Don't stress, do your best, forget the rest. आपको अपना बेस्ट देना है, बाकी सब भूल जाइए, सब अच्छा होगा। स्ट्रेस लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं। स्ट्रेस लोगे तो गड़बड़ी होगी, तो बिल्कुल भी नहीं लेनी स्ट्रेस, कोई परेशानी नहीं झेलनी। बस अपना जो कुछ भी हुआ है, जितना भी आप पढ़े हो, वो सब बस आप रिवाइज़ करो और जाके आराम से एग्ज़ाम दो। कुछ ही घंटे बचे हैं, इसको आप अच्छे से यूटिलाइज़ कर सकते हो। स्ट्रेस लेने से कुछ नहीं होगा, इसको आप अच्छे से यूटिलाइज़ कर सकते हो। तो हम थोड़ा देख लेते हैं हमारा एग्ज़ाम क्या है, पैटर्न क्या रहेगी, कितने क्वेश्चंस आएंगे, ड्यूरेशन और मार्क्स। तो थोड़ा बहुत वो देख लेते हैं हम। तो इसमें हम देखेंगे तीन पेपर्स हैं हमारे, जो है कि इंग्लिश लैंग्वेज, रीजनिंग और क्वांट्स। सब में क्वेश्चंस आएंगे 50 50 50 क्वेश्चंस आएंगे। बस इंग्लिश में ट्वेंटी फाइव मार्क्स देखने को मिलेगी, रीजनिंग में 50 और क्वांट्स में 50। तो मान के चलिए कि अगर आप ईच पेपर में इंग्लिश, रीजनिंग और क्वांट्स ईच पेपर में 50 टू 55% स्ट्रॉन्ग अटेम्प्ट्स लेते हैं, मतलब 50 टू 55 क्वेश्चंस जितने भी होंगे, कितने होंगे 50% यानी कि 25 क्वेश्चंस, 50 इंग्लिश में 50 और रीजनिंग में 50, क्वांट्स में 50। आप 50% लेते हैं यानी कि 25 25 25 लेते हैं तो, और वो सब सही हो तो आपका कट ऑफ क्लियर हो ही जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं। और आपका ये जो ड्यूरेशन 40 मिनट्स, तो आपको 50 टू 55% क्वेश्चंस सही बना कर आना है, कोई गलती नहीं। और क्या करना है, एक ही क्वेश्चन पे अपना ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट मत कीजिए। अगर होता है तो ठीक है, नहीं तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे स्किप कीजिए। आप देख लीजिए कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्योंकि अगर एक ही क्वेश्चन पे आप अपना सारा टाइम इन्वेस्ट कर देंगे तो बाकी क्वेश्चंस नहीं देख पाएंगे।
और नहीं देख पाएंगे तो 50 टू 55% क्वेश्चंस करने का कोई मतलब रहेगा ही नहीं। आप क्वेश्चन जब देखोगे नहीं तो अटेम्प्ट कैसे लोगे? तो आपको एक ही क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट ना करके आगे बढ़ना है। आगे बढ़ के एटलीस्ट पढ़ो, ज़्यादा क्वेश्चंस आप पढ़ोगे तो समझ में आएगा कि मुझे कौन सी वाली करनी है, कौन सी नहीं करनी है। ये बात ज़रूर याद रखना, एक ही क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट मत कीजिएगा। और एग्ज़ाम का लेवल डिफ़िकल्ट, मॉडरेट या फिर इजी, ये हम उधर डिसाइड नहीं कर सकते। आपको बस अपने कट ऑफ पे ध्यान देनी है। एग्ज़ाम का लेवल जितना होगा उस हिसाब से कट ऑफ जाएगी। तो आप अपना ही सोचो कि आपको कैसे क्लियर करनी है। आपको बस अगर एग्ज़ाम का लेवल डिफ़िकल्ट होता है तो कट ऑफ बहुत कम जाएगी, और बहुत ज़्यादा इजी भी हो गया तो कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। तो आप क्वेश्चन को पहले पढ़ो। इसीलिए मैं बार बार कह रही हूँ, एक ही क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट मत करो। ऐसा करोगे तो ज़्यादा क्वेश्चन आप पढ़ नहीं पाओगे। तो आपको पढ़ना पड़ेगा। पढ़ने से आपको पता चलेगा कि एक्चुअली क्या करोगे क्या नहीं। तो ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट मत करो, आगे पढ़ो। जितना क्वेश्चन आप ज़्यादा पढ़ोगे आपके लिए उतना ही अच्छा रहेगा। कट ऑफ कितना जाएगा, आपका क्या रहेगा, क्या होगा, ये सब बाद में। इसके लिए सोचना बंद करो, बस अपने क्वेश्चंस पे ध्यान दो। इतना ध्यान दो कि आप कितना सही कर सकते हो। अपना अटेम्प्ट्स सही होना चाहिए, गेस मत करना। गेस करने से क्वेश्चंस गलत होते हैं। अच्छे से पढ़ो क्वेश्चंस को और सही अटेम्प्ट्स लगा करो। और एग्ज़ाम में कोई टेंशन लेना नहीं, बस काम एंड कूल रहनी है। शुरुआत से ही आपको पॉजिटिविटी दिखानी है, पॉजिटिविटी के साथ ही सब कुछ अच्छा होता है। तो इतना ही था हमारा 50 टू 55% स्ट्रॉन्ग अटेम्प्ट्स हमें लेनी है। और जितना मैक्सिमम हो सके क्वेश्चंस को पढ़ो, एटलीस्ट पढ़ो। पढ़ने से ही दिमाग में ये आएगा कि मुझे ये करना है या नहीं। तो और थोड़ा देख लेते हैं कि एग्ज़ाम्स को, एग्ज़ाम हॉल को जाने से पहले क्या-क्या लेना, लेने की ज़रूरत है। तो अपना call letter, original ID proof, उसके साथ ओरिजिनल आईडी प्रूफ के फ़ोटोकॉपी, क्योंकि उनको इन्विजिलेटर को एग्ज़ाम के बाद ओरिजिनल आईडी प्रूफ का जो फ़ोटोकॉपी होता है उसको कॉल लेटर के साथ अटैच करके देना पड़ता है। और फ़ोटोज़, एक फ़ोटो तो वो कॉल लेटर में चिपकाना पड़ता है और एक अपने पास रखिए ज़रूरत हो तो। तो इतना ही बस था। आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना है एग्ज़ाम में, क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना है। इतना ध्यान रखिए कि आपका अटेम्प्ट जो भी होगा सब सही होगा। और ये सब लेके जाइएगा एग्ज़ाम को जाने से पहले, सब अच्छा होगा, कोई परेशानी नहीं, टेंशन मत लीजिए, ठंडे दिमाग से जाके एग्ज़ाम दीजिए, सब कुछ अच्छा होगा। All the best, thank you.